जब भी हम mutual fund में इन्वेस्टमेंट की बातें करते हैं, हम हमेशा रिकमेंड करते हैं कि इन्वेस्टमेंट होरिजन या टाइम होरिजन लंबा होना चाहिए। मतलब इसको लंबे समय के लिए इन्वेस्ट करें तो आपको बेहतर रिटर्न मिलेंगे। छोटे समय के लिए इन्वेस्ट करने में ये आपका मुकद्दर है, आपका भाग्य है कि आप उसको लॉस होगा उसमें या गेन हो, होगा। हो सकता है गेन भी हो जाए, लेकिन प्रूवन फैक्ट है कि लंबे समय के लिए आप इन्वेस्ट करेंगे तो आपको बेहतर रिटर्न मिलेगा। इन्हीं बिंदुओं को लेकर आज हमने बात किया है, आज हमने एनालिसिस की है कुछ वैसे फंड की या कुछ नहीं सारे वैसे फंड की जो 30 साल से अधिक पुराने हैं और उनका CAGR की एनालिसिस की है। और एनालिसिस करने के बाद हम ये देखेंगे कि क्या ओल्ड इज ऑलवेज gold और old is not always gold. इसका मतलब क्या लंबे समय के लिए जो भी फंड में इन्वेस्ट किया हमने वो सारे अच्छे रिटर्न दे रहे हैं या उसमें से कुछ ऐसे फंड हैं जो कि बेहतर रिटर्न नहीं दे पाए, इसकी चर्चा आज हम करेंगे। यदि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और आप यदि फर्स्ट टाइम हमारे चैनल को विजिट किए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो बेल आइकॉन है उसको जरूर दबाएँ ताकि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। एस्ट्रॉन TaxFin में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम डीएम झा है। जब हमने 30 साल से अधिक पुराने फंड पर रिसर्च करना शुरू किया तो हमें इस कैटेगरी में 6 फंड मिले जि, जिनका उम्र, जिनकी उम्र 30 साल से अधिक, इसका मतलब इसके लॉन्चिंग डेट 30 साल से 30 साल पहले हुई थी। और यदि सेगमेंट वाइज यदि इसकी बात करें तो ये 6 फंड में से दो, दो फंड हैं जो hybrid agressive सेगमेंट के हैं, दो हैं large and mid cap के और एक एक फंड है large cap और ELSS का। और यदि एएमसी वाइज यदि बातें करें तो हम देखते हैं कि एएमसी वाइज एसबीआई एएमसी के दो फंड हैं और केनरा, एलआईसी, टाटा और यूटीआई के एक एक फंड हैं। यदि इस फंड की हम चर्चा करें तो ये फंड देखते हैं एलआईसी इक्विटी हाइब्रिड, एसबीआई का लॉन्ग टर्म इक्विटी, केनरा रोबेको का इक्विटी हाइब्रिड, टाटा का large and mid cap, UTI master share, Sadabahar fund, US 64 पहले हुआ करता था और एसबीआई का large and mid cap. और यदि इसकी हम लाइफ डेट ऑफ इंसेप्शन की यदि बातें करें तो हम देखते हैं कि एलआईसी इक्विटी हाइब्रिड इकतीस तीन इक्यानवे को और यूटीआई मास्टर शेयर ये पाँच दस छियासी को, सबसे पुराना equity mutual fund UTI master share पंद्रह दस छियासी को करीब करीब छत्तीस साल, थर्टी सिक्स प्लस ईयर्स इनकी लाइफ हो गई और एलआईसी की it is more than thirty two years.
बाकी सारे फंड इकतीस तीन तिरानवे को SBI long term, Canara Robeco इकतीस तीन तिरानवे, Tata large and mid cap इकतीस तीन तिरानवे and SBI large and mid cap it is अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार तिरानवे। जब इसका हमने CAGR कैलकुलेट किया तो हमने राउंड ईयर, राउंड फिगर्स में ईयर्स को लिया है। फॉर एग्जाम्पल इसके लिए हमने 32 इयर्स लिया हुआ है और इसके लिए हमने 37 इयर्स लिया हुआ है। बाकी के लिए हमने 30 इयर्स के बेसिस पर कैलकुलेट किया है और इस बेसिस पर जब हमने CAGR निकाला तो हम देखते हैं कि LIC mutual fund 18.48, sorry, 8.48%, SBI long term 11.26%, Canara Robeco it is 12.2%, Tata large and mid cap it is 12.55%, UTI master share again the green, the green, uh, uh, equity fund 12.87% और SBI large and mid cap it is 17.14%। और हालांकि ये जब देखते हैं कि highest was 17.14% and lowest is eighteen, 8.48%। और यदि हम इन बाकी चार फंड हैं इसके कंपेरिजन करें तो हमें लगता है कि इन चारों फंड में से मिनिमम इज 11.26% और maximum is 12.86% and the difference is around 1.5%। अरे और when we see about the difference हमें लगता है कि चलो ठीक है, एक डेढ़ परसेंट का डिफरेंस बहुत अधिक का डिफरेंस नहीं है। लेकिन जैसा मैंने पहले बताया कि mutual fund investment में जब भी बातें होती हैं लॉन्ग टर्म की होती हैं और लॉन्ग टर्म यदि वो 30 इयर्स का हो तो आप देखें कि ये डेढ़ परसेंट का डिफरेंस क्या होता है। हमने माना है कि एक लाख रुपए लमसम में वन टाइम में हमने इन्वेस्ट किया था in all this six funds. यदि हमने इन्वेस्ट किया होता तो LIC का टोटल अमाउंट आज के दिन में 13.52 लाख मिलता, SBI long term का 24.56 लाख होता, केनरा रोबेको का it was 31.6 lakh, Tata large and mid cap का 34.7 लाख, UTI master share का 88.18 lakh and SBI large and mid cap it is 115.12 lakh, means एक करोड़ पंद्रह लाख बारह हजार के आसपास। अब तुलना करें आप कि ये 13.52 लाख मिलता फॉर 32 इयर्स, जबकि SBI large and mid cap में जमा करते फॉर 30 इयर्स तो आपको eleven one one five point one two मतलब एक करोड़ पंद्रह लाख बीस हजार का डिफरेंस होता है। इसका मतलब कि ये डिफरेंस करीब एक करोड़ दो लाख का है और इंटरेस्ट का difference it is around, uh, 9%, या मान लें कि इंटरेस्ट जस्ट डबल है लेकिन अमाउंट वाइज का डिफरेंस जो है, जो मैच्योरिटी वैल्यू है, it is more than so many times. और इसका एक और एग्जांपल देखें कि आप ये देखें Tata large and mid cap जिसका 12.55% है और यूटीआई मास्टर शेयर का इट इज 12.87%। इसका डिफरेंस इतना डिफरेंस के लिए डिफरेंस इज अराउंड 0.3%, जबकि अमाउंट वाइज जो मैच्योरिटी वैल्यू होगा उसका डिफरेंस करीब 52-53 लाख के आसपास है। 12.55% में 34.7 लाख मिलता, जबकि 12.87% में ये 88.18 लाख मिलता। अब बारी कंक्लूड करने की, जैसा मैंने पहले चर्चा किया है, mutual fund में इन्वेस्टमेंट हमेशा लॉन्ग हॉरिजन के लिए होना चाहिए और हम ये कहते हैं कि अच्छा फंड ढूंढिए और इन्वेस्ट करके भूल जाएं। आफ्टर सो मेनी इयर्स आपके नेक्स्ट जनरेशन के लिए वो एक अच्छा कॉर्पस तैयार कर देगा। लेकिन ये एग्जाम्पल देखने से हमें ये समझ में होता है, यदि मैंने LIC mutual fund में यदि हम इन्वेस्ट करके मैं सो गया होता तो हमें आज 13.52 लाख ही मिलता और कोई दूसरा इन्वेस्टर यदि SBI large and mid cap में इन्वेस्ट किया होता तो उसको 1 करोड़ 15 लाख मिलता, इट इज अराउंड 1 करोड़ 2 लाख अधिक मिलता। जब जिन्होंने भी LIC mutual equity fund में जब भी 30 साल 32 साल पहले इन्वेस्ट किया होगा उस टाइम का ये बिल्कुल अच्छा फंड रहा होगा, उन्होंने अपना पूरा ध्यान लगाया होगा, ये कह के ये अच्छा फंड है इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। SBI large and mid cap वालों ने भी यही सोच के इन्वेस्ट किया होगा कि इसे अच्छा फंड है इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। लेकिन LIC mutual fund ने निश्चित रूप से कभी न कभी अंडर परफॉर्म किया। इसका मतलब इसे ये कंक्लूड कर सकते हैं कि जब भी आप फंड को सेलेक्ट करें आप उसको प्रॉपर सिलेक्शन करें और उसको बीच-बीच में रिव्यू नहीं करें। हो सकता है जो आज गोल्ड है कल वो सिल्वर हो सकता है, जो आज अर्श पे है वो कल फर्श पे जा सकता है। इसलिए इसका रिव्यूअल, timely periodical reviewal is very necessary. Number 2, हाँ हमेशा बात करते हैं कि ठीक है वो रिटर्न 12% दे रहा है, ये 13% दे रहा है, क्या डिफरेंस है? हमें यहां डिफरेंस दिखता है केवल 12 और 13 के बीच केवल 1% का, लेकिन यही बातें यदि 30 साल 35 साल के लिए हो तो ये 1% का डिफरेंस हो सकता है ये 2 करोड़ के डिफरेंस के बराबर हो जाए। तो हमेशा ध्यान रखें जब आप फंड को सिलेक्ट करते हैं उसके रिटर्न के बारे में प्रॉपरली, प्रॉपरली उसको एनालिसिस करें and then you select the fund, then you will get the better return.